यह है Indian private rocket startup Agnikul का sorted rocket लॉन्च और ये इंडिया का फर्स्ट semi cryo लॉन्च बनता है ISRO से भी पहले। ये केरोसिन इस्तेमाल करता है और मैंने इसे पूरा का पूरा 3d model किया है। इसे हम पूरा खोलेंगे, ऊपर से नीचे हर एक चीज अंदर क्या छुपी है देखेंगे, जानेंगे वो क्या करता है, इस मिशन के बारे में जानेंगे, वो उनका प्लान क्या है एग्जैक्टली, इसका पॉइंट क्या है इस मिशन का, उनके फ्यूचर रॉकेट्स के बारे में भी जानेंगे और उनका इंफ्रा भी देखेंगे। काफी कुछ होने वाला है इस वीडियो में, तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले एक छोटा डिस्क्लेमर दे दूं कि Agnikul ने कुछ वीडियोस वगैरह और कुछ इन्फॉर्मेशन रिलीज की है, कुछ मीडिया को ब्रोशर्स वगैरह दिए, उसके बेसिस पे है ये वीडियो। थोड़ा बहुत स्पेकुलेशन यहाँ वहाँ होगा। तो sorted, इस मिशन का नाम sorted क्यों है? Sorted मतलब सब, सब ऑर्बिटल टेक्निकल डेमोन्स्ट्रेटर। ये बेसिकली एक बड़े जो ऑर्बिटल लॉन्च होगा फाइनली, उसका एक छोटा टेस्ट लॉन्च होने वाला है ये, राइट? क्योंकि याद रखो एक लिक्विड rocket है, मतलब इसको एक्टिव गाइडेंस लगेगा उड़ते वक्त, rocket को खुद को पता होना पड़ेगा वो कहाँ है, इंजन का गिम्बल वगैरह चेंज करके गाइड करना पड़ेगा खुद को करेक्ट लोकेशन तक। तो ये काफी काफी कॉम्प्लिकेटेड लॉन्च है, ये कोई सिंपल rocket लॉन्च नहीं कि आग लगाओ और ऊपर जाओ, नहीं। वो कॉम्प्लिकेशंस के बारे में हम जानेंगे जैसे हम इस rocket के पार्ट डिस्कस करते हैं। बिजनेस एंड से स्टार्ट करते हैं, यानी rocket के रियर एंड से, और वो सबसे पहले हमें दिखेगा वो है इंजन, और ये है Agnikul का एग्नाइट इंजन। ये एक छोटा semi cryo इंजन है। semi cryo इसलिए क्योंकि kerosene as propellant as fuel इस्तेमाल करता है, एंड आग लगने के लिए ऑफकोर्स ऑक्सीजन चाहिए, तो ऑक्सीडाइजर जो है इसका वो है लिक्विड ऑक्सीजन, और लिक्विड ऑक्सीजन क्रायोजेनिक होता है, इसलिए semi cryo, क्योंकि एक सेक्शन क्रायो है इसका। इसे Agnikul काफी बार टेस्ट कर चुका है, ISRO के फैसिलिटीज में भी टेस्ट कर चुका है, उनके खुद के फैसिलिटीज में भी। ये 6.2 किलोन्यूटन थ्रस्ट प्रोड्यूस करता है। इसकी खासियत ये है कि एक सिंगल शॉट 3D printed है, मतलब पूरा का पूरा इंजन मेटल 3D printed है। कॉम्प्लिकेशन इसमें यह आता है क्योंकि इस इंजन के स्ट्रक्चर के अंदर बहुत सारे छोटी छोटी कूलिंग चैनल्स है, ये फ्यूल और ऑक्सीजन की पाइप्स अंदर ही 3D print करते वक्त उन्होंने बनाए हैं, तो वो सब काफी कन्वीनियंट हो जाता है उन्हें कि वो 24 आवर्स के अंदर एक पूरा इंजन बना सकते हैं, या इंजन का एटलीस्ट थ्रस्ट चेंबर और नोजल वगैरह। ऑफकोर्स यूजुअली अगर आप देखो विकास इंजन जैसे, विकास इंजन का उस इंजन सेक्शन यानी कंबशन चेंबर प्लस नोजल तो होता ही है, प्लस साइड में दो पंप्स होते हैं, जो एक ऑक्सीजन पंप ऑक्सीडाइजर पंप करेगा और एक फ्यूल पंप करेगा, राइट? उसे टर्बो पंप्स कहते हैं। ऑल्दो Agnikul का प्लान है फ्यूचर में एक turbo pump, electric turbo pump बनाना, यानी battery operated electric turbo pump. फिलहाल ये जो इंजन है वो प्रेशर फेड होगा, यानी कि टैंक्स के अंदर जो प्रेशर होगा वही पुश करेंगे फ्यूल और ऑक्सीजन को नीचे, और इसके वजह से काफी इंटरेस्टिंग चीजें हो जाते हैं rocket के स्ट्रक्चर में, जो हम आगे देखेंगे। ये जो पूरा स्ट्रक्चर है इंजन के आसपास वो है बेस श्राउड या जो कवर इंजन के आसपास। इस श्राउड के ऊपर आप देखोगे चार फिन्स लगे हैं, ये फिक्स्ड फिन्स है, पैसिव फिन्स है, ये हिलते नहीं है, बिल्कुल नहीं, फिक्स्ड है। उसके बजाय आप देखोगे ये है फ्यूल पोर्ट, ये केरोसिन का पोर्ट है। यहाँ इसके लिए एक बाहर से एक उम्बिलिकल अटैच होगा, आपने देखा होगा sorted की इमेज में साइड को एक स्ट्रक्चर जैसा है, उसके ऊपर पाइप्स वगैरह लगे हैं। ये पाइप से एक फ्लेक्सिबल पाइप आएगा जो पोर्ट से इस पोर्ट को कनेक्ट होगा। तो याद रखो ये भी आपको इंजीनियर करना होगा कि rocket जैसे ऊपर उड़ रहा है ये पोर्ट इजीली निकल जाए, कनेक्टेड ना रहे, वरना rocket फेल होगा। इसका टेस्ट कर चुका है Agnikul, ये उम्बिलिकल से जिसे कहते हैं। अगर आप रियल इमेज देखो इस पोर्ट का तो आपको देखोगे मल्टीपल होल्स है, राइट? एक सेंटर बड़ा होल है ही, प्लस उसके बजाय साइड में भी होल्स है। वो इसलिए क्योंकि Kerosene और ऑक्सीजन के बजाय भी हमें दूसरी चीजें भरने हैं, क्या भरने वो आगे आपको पता चलेगा। ये बेस श्राउड के ऊपर आते हैं और हमें मिलता है पहला टैंक हमारा, और वो है केरोसिन का टैंक। ये इस्तेमाल कर रहे हैं एविएशन टर्बाइन फ्यूल या एटीएफ, जो प्लेन्स में वगैरह इस्तेमाल होता है, वो काफी क्लोज केरोसिन ही है एंड वो इजीली अवेलेबल है किसी भी दुनिया के, यानी दुनिया किसी भी पार्ट में मिल जाएगा वो। ये इसलिए क्योंकि Agnikul का फ्यूचर प्लान है मोबाइल लॉन्चर, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। केरोसिन टैंक के ऊपर आपको मल्टीपल चीजें देखेंगे। लेफ्ट में आपको दिखेगा एक वायर कॉन्डुइट, यानी इलेक्ट्रिकल वायर्स वगैरह ऊपर से पास करने होंगे। कुछ चीजें हैं इंजन के सेक्शन में जैसे इलेक्ट्रिकल पावर लग सकता है, जैसे एग्नाइट इंजन जो है उसके ऊपर गिम्बल टेस्ट कर चुके हैं वो लोग, थोड़ा लेफ्ट और राइट आगे पीछे मूव करना, तो उसके लिए इलेक्ट्रिकल पावर लगेगा। प्लस ये टेस्ट फ्लाइट है तो काफी सारे सेंसर्स वगैरह लगे होंगे डेटा लॉगिंग के लिए, उसके लिए भी लगेगा। बीच में आप देखोगे एक अजीब सा चीज है, वो है ISRO का एफटीएस यानी फ्लाइट टर्मिनेशन सिस्टम। बेसिकली देखो ये लिक्विड लॉन्च है, इसका एक स्पेसिफिक पाथ है और स्पेसिफिक हैजार्ड जोन भी, यानी उस जोन में चलता है थोड़े यहाँ वहाँ। बट अगर rocket पाथ से दूर जाने लगा कोई पॉपुलेटेड एरिया या गलत पाथ जहाँ पे वो किसी को हर्ट कर सकता है, ISRO या Agnikul एक बटन दबाएगी और ये ब्लास्ट हो जाएगा। ये पार्ट ये सब रॉकेट्स में होता है, ISRO के भी रॉकेट्स में भी होता है। इसका पोजिशनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कहाँ ये लगा रहे हो ताकि मैक्सिमम एनर्जी से ब्लास्ट हो या एटलीस्ट rocket बंद पड़े। राइट में आप देखोगे एक पाइप जैसा जा रहा है बाहर से, फिर अंदर वो वापस श्राउड में जा रहा है। ये आपको लिक्विड ऑक्सीजन के सेक्शन में पता चलेगा क्योंकि ये लिक्विड ऑक्सीजन का पाइप। केरोसिन टैंक के ऊपर आते हमें दिखेगा ये इंटर टैंक स्ट्रक्चर, जो एक स्ट्रक्चरल पीस है ऊपर के टैंक और नीचे के टैंक के बीच। पर इसके अंदर एक और चीज है, वो एक छोटा सा टैंक जो प्रेशरेंट स्टोर करेगा केरोसिन लिए। अब जैसे मैंने टैंक दिखाया शायद वैसा ना हो टैंक, शायद वो छोटे छोटे स्फीयर्स हो, हमें नहीं पता कैसा है टैंक एग्जैक्टली फिलहाल। पर लास्ट ईयर फरवरी में Agnikul ने एक फोटो पोस्ट किया था और वो था इस इंटर टैंक का अंदर का लुक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो पाइप वगैरह 90 डिग्री आपको दिख रहा है, तो ये काफी कूल है। हमें तभी नहीं पता था sorted के बारे में, हमें अगस्त में पता चला लास्ट ईयर, तो हम तभी स्पेकुलेट कर रहे Twitter पे क्या हो सकता है क्या नहीं क्या। आप फॉलो कर सकते हो मेरे को at the rate Gareeb Scientist he, but मैं मोस्टली शिट पोस्टिंग और रील लफड़े करता हूँ वहाँ पे, तो आपके ऊपर आपको आना है। पर स्पेस कम्युनिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है। उसके ऊपर हम देखेंगे आते हैं फाइनली ऑक्सीजन टैंक के ऊपर। ऑक्सीजन टैंक जैसे मैंने प्रीवियस पिक्चर में दिखा है, नीचे पाइप निकलता है उसका एंड then वो सेपरेट जाके बाहर से निकलता है राइट साइड rocket के राइट साइड, जो मैं थ्री डी रेंडर के उसके हिसाब से। अगर आप Agnikul का इमेज देखो तो वो जो बीच में पाइप है वही ऑक्सीजन का पाइप है, एंड सिंस ऑक्सीजन क्रायोजेनिक है, आप देखोगे उसके ऊपर एक्स्ट्रा इंसुलेशन वगैरह लगा है। इस ऑक्सीजन टैंक के ऊपर भी एफटीएस है, एफटीएस का एक मॉड्यूल है, और उसके लेफ्ट में अगेन एक वायर कॉन्डुइट है जो ऊपर के बैटरीज वगैरह से वायर और सेंसर लॉगिंग करेगा नीचे। ये ऑक्सीजन टैंक अगर आप देखो तो काफी बड़ा है कंपेयर टू Kerosene टैंक। कितना बड़ा नहीं पता, बट लग रहा है टू टू टाइम्स बड़ा है। ये इसलिए क्योंकि कोई रेशो होगा राइट, उनका कोई कंबशन रेशो होगा, कितना पार्ट्स ऑक्सीजन कितना पार्ट्स केरोसिन, शायद टू इस टू वन हो, नॉट श्योर. थोड़ा ऊपर आएंगे तो देखोगे कि ऑक्सीजन का फ्यूल पोर्ट अलग है ऊपर, और ये आपको रियल इमेजेस में भी दिखता है। अगर आप रियल इमेज देखो तो आप देखोगे दो फ्यूल पोर्ट्स है, वो क्लियरली नहीं दिखते हैं, बट हाँ। अब ये जो ऑक्सीजन का पोर्ट है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेशन होगा इसमें, वो इसलिए क्योंकि देखो ऑक्सीजन का क्या है, सिंस इस केस में क्रायोजेनिक ऑक्सीजन है, बहुत कोल्ड है, राइट, यानी कि एक आइस का लेयर वगैरह शायद फॉर्म करे वो टैंक्स के बाहर। उसके बजाय ऑक्सीजन लिक्विड तभी रहेगा जब वो सर्टेन टेम्परेचर मेंटेन करे। अगर बाहर की गर्मी एब्जॉर्ब करने लगा तो वो स्लोली बॉयल होने लगेगा और वो हवा बन जाएगी। अब प्रॉब्लम क्या है, आपको इंजीनियर करना पड़ेगा ये सब वाल्व जो ये प्रेशर रीड करे और स्लोली स्लोली रिलीज करने लगे ऑक्सीजन का, हवा का। एंड देन आपका जो ग्राउंड सर्विस इक्विपमेंट है उसे पता होना चाहिए ये ऐसा हो रहा है, एंड देन वो टॉप ऑफ करेगा ऑक्सीजन। तो ये दोनों एक दूसरे से बात करनी चाहिए दोनों सिस्टम। अगेन जैसे मैंने कहा लिक्विड रॉकेट बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस लाता है खुद में, और ये सब छोटे छोटे सब सिस्टम सिस्टम आपको इंजीनियर करने पड़े। तो ये बॉयल ऑफ और टॉप ऑफ मैकेनिज्म भी उन्होंने किया होगा। ऑफकोर्स मल्टीपल पोर्ट्स है, एक पोर्ट जाता है जस्ट ऑक्सीजन टैंक के ऊपर। आप देखोगे मेटल स्ट्रक्चरल लंबा पीस है, इतना बड़ा प्रेशर टैंक है ऑक्सीजन का, ऑलमोस्ट हाफ या आप कह सकते हो वन थर्ड साइज इस प्रेशर इन टैंक का जो ऑक्सीजन के टैंक को प्रेशराइज करेगा, मोस्टली हीलियम होगा। आप देख सकते हो कितना बड़ा है, राइट। यही ड्रॉबैक है प्रेशर फेड रहने का कि आपको बहुत बड़ा प्रेशर टैंक्स लेने पड़ते हैं जो आपके मेन टैंक को प्रेशराइज करे, प्लस आपके मेन टैंक्स की थिकनेस भी बढ़ जाएगी, वॉल थिकनेस भी। बट याद रखो अगर जब Agnikul इलेक्ट्रिक टर्बो पंप में शिफ्ट भी हो जाता है, ऑल्दो ये प्रेशर टैंक्स छोटे हो जाएंगे, प्रेशर तो पर भी मेंटेन करना होगा, पर उन्हें फिर बैटरी का भी वेट कैरी करना, करना पड़ेगा। कुछ केसेस में शायद बैटरी रिजेक्ट कर सके, बट हाँ गिव एंड टेक है ये सब, उन्हें ऑप्टिमम सिस्टम ढूंढना होगा। तो हाँ, जब मैंने फ्यूल पोर्ट्स कहा था आपने देखे होंगे मल्टीपल पोर्ट्स, वो इसलिए क्योंकि ऑल्दो मेन पोर्ट्स केरोसिन और ऑक्सीजन के लिए रहेंगे, बट साइड में छोटे मोटे हैं वो ये प्रेशर एंड टैंक्स के लिए भरने के लिए। इस प्रेशर एंड टैंक्स के ऊपर काफी सारे सिलेंडर्स या प्लेट्स है, इसके ऊपर ये है एवियोनिक्स हब, इसके आसपास काफी सारे बैटरी में पार्ट्स होंगे, कुछ फ्लाइट कंप्यूटर्स होंगे, शायद वो फ्यूचर agnibaan रॉकेट के पार्ट्स वगैरह इसके ऊपर फ्लाई करते होंगे टेस्ट करने के लिए। तो हाँ वो सब यहाँ सिचुएटेड होगा। ऊपर और थोड़ा अगर हम आए तो आप देखो कि एक और सिलेंडर है, सिलेंडर नहीं है स्फीयर है, ये एक, एक और कंपोजिट ओवर है प्रेशर वेसल है जिसमें नाइट्रोजन स्टोर होगा। नाइट्रोजन इसलिए क्योंकि एक कोल्ड गैस थ्रस्टर्स इस्तेमाल कर रहा है, सिमिलर टू जो फैल्कन 9 वगैरह करते हैं, अपने रोल कंट्रोल के लिए, यानी रोल मतलब अपने जो लॉन्च एक्सिस है उसके ऊपर घूमना, रोल करना। तो अभी इसमें थ्रस्टर्स मॉडल नहीं किया मैंने क्योंकि मुझे नहीं पता है कैसे दिखते हैं वो, बट अगर मैं सस्पेक्ट करूँ तो ये जो Agnikul का रॉकेट है, ये आप देख सकते हो जूम किया बहुत, तो एक व्हाइट कलर कोई कवर्ड पीस शायद यहाँ पे थ्रस्टर्स, शायद देखते हैं हम जब और इमेजेस या और इन्फॉर्मेशन मिले कहाँ है क्या है। उसके ऊपर एक कार्बन कंपोजिट का नोज कोन है, इस नोज कोन, नोज कोन के अंदर फ्लाइट कंप्यूटर्स वगैरह होंगे, प्लस शायद पेलोड्स हो, पर हमें अब तक नहीं पता क्या पेलोड्स है और क्या। मिशन के बारे में बात करते हैं। ये है मिशन सीक्वेंस, ये Brochure से है जो Agnikul ने कुछ मीडिया के लोगों के साथ शेयर किया है। ये एज ऑफ नाउ तो पब्लिक नहीं है वीडियो के, बट आई गेस प्लान है उनका ये पब्लिक करने का। ऑलमोस्ट 10 घंटे पहले वो केरोसिन भर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि केरोसिन तो रूम टेम्परेचर होगा, राइट, वो क्रायोजेनिक वगैरह नहीं, उसका कोई बॉयल ऑफ का भी लफड़ा नहीं, उसको भर दिया खत्म। 6 घंटे पहले वो हाई प्रेशर गैस बॉटल ये सब भर देंगे। लॉक्स टैंक इंटरेस्टिंग है क्योंकि वो ऑलमोस्ट 3 घंटे पहले स्टार्ट कर रहे हैं। ये एक इंटरेस्टिंग पार्ट है, माइनस टू आवर्स फिफ्टीन मिनट्स पे वो बलून डिप्लॉय करेंगे विंड्स मेजर करने के लिए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इन्फ्लुएंस करेगा रॉकेट का लॉन्च प्रोफाइल, ताकि मिनिमम इंपैक्ट हो विंड्स का रॉकेट के ऊपर। ये, ये भी इन्फ्लुएंस कर सकता है कि रॉकेट लॉन्च होगा भी कि नहीं। अगर बहुत ज्यादा हाई स्पीड विंड्स है तो लॉस है राइट, फिर आप नहीं करोगे लॉन्च। ये सब कंपनीज करती है, ISRO भी करता है, स्पेसएक्स वगैरह सब लोग करते हैं, ये नॉर्मल प्रोसीजर है विंड बायसिंग का। और एक और इंटरेस्टिंग अगर आप देखो तो माइनस सिक्स मिनट्स में वो फाइनल प्रोग्राम अपलोड करेंगे फ्लाइट कंप्यूटर को, क्योंकि ये सब विंड मेजरमेंट्स को बायसिंग और वो सब अकाउंट करते हुए आपका नया प्रोग्राम बनेगा, गाइडेंस बनेगा। और गाइडेंस सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होगा एक इस लिक्विड रॉकेट का, एक्टिवली गाइड करना होगा खुद को। एक और इंटरेस्टिंग चीज, इसको होल्ड डाउन मैकेनिज्म है। अगर आप माइनस जीरो जीरो मतलब माइनस वन सेकंड पे देखो तो होल्ड डाउन मैकेनिज्म है, यानी कुछ तो इसे पकड़ के रखेगा पैड के ऊपर। ये इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि जब रॉकेट्स हैवी होते हैं, बड़े रॉकेट्स हैवी रॉकेट, उन्हें यूजुअली होल्ड डाउन क्लैंप नहीं होता है। बहुत टाइम पहले होल्ड डाउन क्लैंप रिलीज किया जाता है क्योंकि वो इतने हैवी होते हैं, क्योंकि अपने वेट से ही खड़े रह सकते। इस केस में ऑफकोर्स रॉकेट छोटा है, अब कितना हाइट और रेडियस है पता नहीं, बट जितना मेरे ब्लेंडर मॉडल से मुझे समझ रहा है ऐसे लग रहा है वो फोर से फाइव मीटर्स के आसपास है, थ्री पॉइंट फाइव भी हो मुझे नहीं पता, बट हाँ, और रेडियस करीब जीरो पॉइंट फाइव से जीरो पॉइंट थ्री ऐसा कुछ तो रेडियस है इसका। बहुत छोटा रॉकेट है। एंड ये मिशन सीक्वेंस में भी दिखता है, ऐसा कुछ है sorted का ट्रेजेक्टरी, वो नाइन किलोमीटर्स या एट किलोमीटर्स अपोजी होगा, अपोगी ऊपर जाएगा एंड करीब ऑलमोस्ट एट किलोमीटर्स भी डाउन रेंज स्प्लैश डाउन करने वाला है। ऐसा कुछ है उनका लॉन्च पैड इंफ्रास्ट्रक्चर। आप देख सकते हो लॉन्च पैड के साइड में एक मोबाइल सर्विस टावर है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके काफी सारे कंपोनेंट्स नोज कोन में भी ऊपर है, राइट। आप थोड़ी सीढ़ी और लेडर वहां लगा के सर्विस करने लगोगे रॉकेट को, या कुछ टाइट वगैरह करना है, या कुछ क्लीन करना है, फिक्स करना है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है आपको स्ट्रक्चर बनाओ जिसके आसपास लोगों को खड़े रहने की जगह हो रॉकेट को सर्विस करने। और आप देख सकते हो वही किया Agnikul ने, वो मोबाइल टावर है, हिल सकता है। साइड में आसपास उनके पाइपिंग के उसको भी शेड वगैरह दिया है, प्लस कुछ ग्राउंड सर्विस इक्विपमेंट होगा जैसे टैंक्स वगैरह, उसके ऊपर शील्ड्स और कवर्स है। तो काफी इंटरेस्टिंग लॉन्च होने वाला है ये, और बहुत कॉम्प्लिकेटेड लॉन्च होने वाला है। बहुत रेयरली एक semi cryo rocket debut debut के ऊपर सक्सेसफुल होता है, एंड इट्स ओके राइट, क्योंकि प्रॉब्लम इतना कॉम्प्लिकेटेड है। तो आई होप इन्हें फर्स्ट टाइम ही सक्सेस मिले ताकि वापस ये सब ना करना पड़े एंड वो agnibaan रॉकेट के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कर सके, जो उनका फाइनल एक्चुअली मेन प्लान है agnibaan रॉकेट, जो बहुत बड़ा रॉकेट है, ऑलमोस्ट 18 मीटर्स 20 मीटर्स। उसके स्पेक्स चेंज हो रहे, फ्लूइड लग रहे हैं क्योंकि कभी कभी हंड्रेड केजी सुनाई देता है, कभी कभी थ्री हंड्रेड केजी। बट हाँ, वो रॉकेट ऐसे होने वाला जिसका नाइन नाइन इंजन होंगे बेस के ऊपर, बट वो मॉड्यूलर होगा, आप चेंज कर सकते हो इंजन आपके पेलोड के ऊपर डिपेंडिंग। टू स्टेज या थ्री स्टेज अगेन पेलोड के ऊपर डिपेंडिंग। एंड वो एक मोबाइल लॉन्चर इस्तेमाल करने वाले हैं। मोबाइल लॉन्चर यानी एक ट्रक जिसके ऊपर एक ट्रेलर होगा जो रॉकेट को खड़ा करेगा और कहां से भी लॉन्च कर सकते हो। इसलिए उनका वो ये भी जस्टिफाई करते हैं कि जो एयरक्राफ्ट फ्यूल है वो कहीं भी मिलेगा एंड लिक्विड ऑक्सीजन है वो मेडिकल फैसिलिटीज में मिलता ही है। बट ये एक इंटरेस्टिंग डिस्कशन क्वेश्चन है आपके लिए, डिस्कशन क्वेश्चन है आपके लिए कमेंट सेक्शन में कि क्या ये सेंस या क्या इसका मार्केट है, क्योंकि छोटा सैटेलाइट शिप करना हमेशा चीपर होगा वर्सेस आपका पूरा रॉकेट, आपके मल्टीपल ट्रक्स शिप करना to some other place. Defence mission से एक एक्सेप्शन हो सकती है इस रूल के लिए, बट उसके बजाय आपको क्या लगता है, डिस्कशन आप कर सकते हो कमेंट सेक्शन, जानना आपको क्या लगता है। यही था, आई होप ये फर्स्ट टाइम ही सक्सेसफुल हो and all the best to Agnikul. मैं देखूंगा लाइव स्ट्रीम कर सकता हूँ तो मुझे नहीं पता Agnikul लाइव स्ट्रीम करने वाला है या नहीं। नहीं किया तो लॉन्च के बाद अगर कुछ फुटेज रिलीज होता है तो ऊपर शायद वीडियो बना। Thank you.